नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel power plant Adda पे। तो आज हम बात करने वाले हैं slop fired boiler के ऊपर। देखेंगे कि slop fired boiler क्या होता है, कैसे वर्क करता है, तो डिटेल्स में समझेंगे इसके बारे में। तो बिना किसी देर के चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो बात करते हैं slop fired boiler के ऊपर। तो सबसे पहले देखते हैं कि slop kya hota hai. देखिए, स्लोप और spent wash also known as vinasse is an acidic effluent produced in distillery unit. It is a hazardous waste and not suitable for direct disposal. तो जो स्लोप या फिर स्पेंट वॉश होता है वो हमारा distillery unit जहाँ भी होती है वहाँ पे ये एक वेस्ट प्रोडक्ट निकलता है, ठीक ना, जो कि स्लरी फॉर्म में रहता है और इसको हम डायरेक्ट डिस्पोज नहीं कर सकते क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा हजार्डस होता है। ओके, हमारे एनवायरनमेंट के लिए हार्मफुल होगा अगर हम इसको डायरेक्ट डिस्पोज कर देंगे तो। और इसमें ये एक चीज़ ये रहता है कि जो इसकी जीसीवी रहती है वो 1800 किलो कैलोरी पर केजी रहती है, तो हम इसको मतलब यूज़ करके इसको जला के इसकी हीट को यूटिलाइज़ कर सकते हैं। ओके, तो इसीलिए हम क्या करते हैं कि जो हमारा स्लोप होता है, स्लोप को हम डायरेक्टली डिस्पोज ना करके हम इसको boiler में यूज़ कर लेते हैं। ओके, तो ये जहाँ भी हमारा distillery unit होता है वहाँ मिलेगा आपको। और कई जगह जहाँ पेपर मिल होते हैं, दैट जैसे कि जहाँ पे वुड वुड वगैरह से जहाँ पेपर बनाया जाता है वहाँ पे black liquor निकलता है, ठीक ना। तो black liquor को भी हम सेम मतलब ऐसे यूज़ कर लेते हैं for for the combustion. Okay, मतलब हीटिंग पर्पज़ के लिए उसको भी हम यूज़ कर लेते हैं boiler में, डायरेक्ट डिस्पोज नहीं कर सकते। ओके, तो ये तो बात कर ली हमने <clears throat> slop की। तो जो इसकी जीसीवी होती है वो 1800 किलो कैलोरी पर केजी होती है और जो इसकी जीसीवी है वो डिपेंड करती है ब्रिक्स पे, ठीक ना। तो जितना ज़्यादा कंसंट्रेशन होगा ब्रिक्स का उतनी ज़्यादा इसकी जीसीवी होगी। ओके, तो आगे बढ़ते हैं। तो जैसा कि हमने बात किया अभी कि जो इसकी जीसीवी होती है स्लोप की वो ब्रिक्स पे डिपेंड करती है। तो देखिए यहाँ पे दिखाया गया है कि जैसे जैसे आपकी ब्रिक्स की ब्रिक्स के परसेंटेज बढ़ रहे हैं, ठीक ना, वैसे वैसे आपकी जीसीवी बढ़ रही है। अगर 40% कंसंट्रेशन रहेगा ब्रिक्स का तो आपका जो slop ka gcv है वो कितना रहेगा, 850, 45 पे 1200, 50 पे 1400 और 60% अगर कंसंट्रेशन है ब्रिक्स का स्लोप में तो वो हो जाएगा आपका 1800। ओके, तो जैसे जैसे आपका ब्रिक्स का परसेंटेज बढ़ता जाएगा जो slop ka gcv है वो भी बढ़ता जाएगा। ओके, तो आगे देखते हैं कि कैरेक्टरिस्टिक वाइज कैसा होता है हमारा जो स्लोप होता है। तो इसका कलर होता है वो डार्क ब्राउन होता है, ऑर्डर जो होता है पंजेंट होता है, मतलब काफ़ी ज़्यादा मतलब तीखा एक तरह से बोल सकते हैं। और जो पीएच होता है हमने पहले ही देखा है कि 4 से 4.5 इसका पीएच वैल्यू, that means कि एसिडिक है। और जो सॉलिड कंटेंट होता है इसमें 9 टू 12% होता है बाई वेट, मतलब ये एक तरह से स्लरी होता है, ठीक ना, जैसे मड होता है ना उस फॉर्म में एक स्लरी होता है। ओके, और बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड जो होता है इसका पैंतालीस हज़ार से साठ हज़ार पीपीएम होता है। और केमिकल ऑक्सीजन डिमांड होता है वो एक लाख दस हज़ार से एक लाख पैंतीस हज़ार पीपीएम होता है। ओके, तो देखिए जो हमारा स्लोप होता है तो देखते हैं कि स्लोप के जो डिस्पोजल के मेथड्स क्या क्या हैं और उसके लिमिटेशंस क्या क्या हैं, ठीक है ना। तो देखिए जनरली हमारे पास तीन मेथड्स हैं इसके डिस्पोज करने के। एक तो है बायोमेथेनेशन, सेकेंड है कंपोस्टिंग और थर्ड है इंसिनरेशन टेक्नोलॉजी। तो बायोमेथेनेशन में क्या होता है कि हमें बहुत ज़्यादा लिक्विड की रिक्वायरमेंट होगी, ठीक है ना, बायोमेथेनेशन के लिए, तो ये भी हमारे लिए सूटेबल नहीं है, इसीलिए हम बायोमेथेनेशन में यूज़ नहीं करते स्लोप का। ओके, सेकेंड है कंपोस्टिंग। कंपोस्टिंग में लिए क्या है, हमें बहुत ज़्यादा मतलब लैंड की रिक्वायरमेंट होगी ना, बहुत ज़्यादा एरिया रिक्वायरमेंट होगा। और इसमें प्रॉब्लम ये है कि हमारा जो रेनी सीजन है, रेनी सीजन में इससे पॉल्यूशन भी हो सकता है। ओके, तो इसमें भी हमारे हमारे पास रिस्क है, इसीलिए हम कंपोस्टिंग का भी यूज़ नहीं करते हैं। थर्ड है हमारे पास incineration technology. Incineration technology that means कि उसको जलाना, ठीक ना, जो हमारा स्लोप है या फिर स्पेंट वाश है उसको जलाना। तो उसको हम कहाँ जलाते हैं, boiler में। ओके, जिससे कि हमारे पास उसका बाई प्रोडक्ट जो निकलता है, एक तो हमें स्टीम मिल जाता है उसको जला के, ओके, और जो उसका वेस्टेज निकलता है उससे हमें मतलब अ, हमारे एटमॉस्फेयर को हार्मफुल भी हार्मफुल भी नहीं रहता वो, ठीक ना, हमारे एटमॉस्फेयर के लिए। ओके, जो कुछ भी उसका पॉल्यूटेंट निकलता है उसको हम ईएसपी या फिर बैग फिल्टर लगा के कंट्रोल कर लेते हैं। ओके, तो इसीलिए जो हमारा हम मतलब हमारे पास जो बेस्ट सूटेबल मेथड है इसको डिस्पोज करने का वो है इंसिनरेशन, मतलब कि उसको जला देना। ओके, कहाँ जलाना, boiler में। ओके, तो ये तो बात की हमने कि स्लोप के जो डिस्पोज डिस्पोज करने के मेथड और उनके लिमिटेशन के बारे में। आगे देखते हैं कि इसको जलाने में हमें क्या-क्या चैलेंजेस फेस करने पड़ते हैं। ओके, क्योंकि एक तो सबसे पहले हमें पता है कि इसकी जीसीवी जो है कि बहुत कम है। ओके, तो और क्या-क्या <clears throat> challenges face करने पड़ते हैं वो हम देखते हैं। तो देखिए, low calorific value of slop even at sixty Brix at eighteen hundred kilo calorie per K G, however it fluctuate between forty five to sixty Brix. क्या बोल रहा है कि जो इसका <clears throat> जीसीवी वो काफ़ी कम है, ठीक ना, सिक्सटी ब्रिक्स पे ये अठारह सौ किलो कैलोरी पर के जी है। लेकिन क्या होता है कि जब स्लोप का जो ब्रिक्स है वो वेरी होते रहता है, ठीक ना, forty five to sixty percent पे वेरी होते रहता है, ठीक ना। तो ये काफ़ी चैलेंजिंग हो जाता है इसको जलाना, क्यों? क्योंकि इसकी जीसीवी बहुत कम है। और क्या क्या चैलेंजेस होते हैं, देखिए, high deposition, high slagging, frequent clearing, less availability, lower life, high corrosion challenge, ठीक ना। क्या होता है कि एक तो इसमें एक सबसे पहले तो पता ही है कि हमें इसमें जो जीसीवी वो बहुत कम है, ठीक है ना। और दूसरा क्या है कि इसका डिपोजिशन बहुत ज़्यादा होता है, जो हमारे <clears throat> हीट ट्रांसफ़र एरिया है ना वहाँ पे डिपोजिशन बहुत ज़्यादा होता है और <clears throat> क्लीनिंग हमें बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है। ओके, क्योंकि slop fired स्लोप के साथ अगर हम boiler चला रहे हैं तो उसको हम मैक्सिमम दिन तक मतलब चला नहीं सकते। लाइक जैसे A F B C, C F B C boiler होते हैं, अगर उसमें कुछ फॉल्ट नहीं आया तो आप कंटिन्यू तीन चार महीने तक, इवन सिक्स मंथ तक आप इसको चला सकते हो, ठीक ना। बट इनमें क्या है, जो slop fired boiler होते हो उसमें आपको क्लीनिंग के लिए आफ्टर वन मंथ या फिर fifteen days, after fifteen days आपको बंद करना ही करना पड़ेगा, ठीक ना, क्योंकि चोकिंग बहुत ज़्यादा होती है उसमें। ओके, और जो आपकी हीट ट्रांसफ़र एरिया वहाँ पे डिपोजिशन भी बहुत ज़्यादा होता है। और इसका जो <clears throat> ऐश का फ्यूजन टेम्परेचर होता है वो भी कम होता है, ठीक है ना, due to high alkali constitute in ash. तो ये भी एक प्रॉब्लम है कि अगर उसका ऐश का फ्यूजन टेम्परेचर कम होगा तो वो जल्दी मेल्ट हो जाएगा, ठीक है ना, क्लिंकर फॉर्मेशन के चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक ना। और इसमें क्लोराइड का जो परसेंटेज है वो भी ज़्यादा होता है। तो हाई क्लोराइड से क्या दिक्कत है, हाई क्लोराइड से ये दिक्कत है कि वो जो आग मतलब जो उस वो जलने में प्रॉब्लम करता है, ठीक है ना। अगर क्लोराइड ज़्यादा रहेगा तो क्या करेगा, जलने में प्रॉब्लम करेगा, ओके। तो आगे देखिए क्या क्या प्रॉब्लम फेस कर सकते हैं हम। देखिए जो ये देख रहे हैं आप कि बिफोर में आपका जो वाटर वॉल कैसा है और जो डिपोजिशन होता है और या फिर फाउलिंग होता है boiler boiler ट्यूब्स पे वो कैसा हो जाता है, ठीक ना, स्लो फायरिंग के बाद देख रहे हैं वाइट वाइट पूरा ये डिपोजिशन हो गया, ओके। तो इसके लिए हमें हर महीने बाद मतलब प्लांट शटडाउन करना ही पड़ता है boiler का, ओके, आपका वाटर वॉल या फिर जो भी प्रेशर पार्ट्स है उसकी क्लीनिंग के लिए। तो अब बात करते हैं कि जो हमारा slop fired boiler होना चाहिए उसकी क्वालिटी क्या होना चाहिए, ठीक ना, ताकि वो अच्छे से उसमें कंबशन हो, ज़्यादा से ज़्यादा उसकी इफिशियंसी हो, ठीक ना, उसके बारे में बात करते हैं। देखिए boiler are suitable for fired concentrated slop ranging from 45 to 65 Brix, ठीक ना। जो boiler हो हमारे पास स्लो फायरिंग के लिए वो सूटेबल हो जिसमें हम 45 से लेके 60% का ब्रिक्स या फिर 65% का ब्रिक्स यूज कर सकें, ठीक ना। ऐसा ना हो कि मतलब उसमें हम केवल हाई परसेंटेज ऑफ ब्रिक्स का स्लोप हो वही यूज़ कर पाए, ठीक ना। अगर जैसे कि मान लीजिए क्योंकि जो हमारा ब्रिक्स का परसेंटेज है, रे, रेटिंग है वो अप डाउन होते रहता है, ठीक ना। तो ये एक पॉइंट हो गया। दूसरा क्या है, हमें boiler design require minimum support fuel for continuous operation. और दूसरी बात ये है कि जो हम ब्रिक्स यूज़ करते हैं boiler में, तो ऐसा नहीं कि हम केवल सिंग सॉरी स्लोप यूज़ करते हैं तो हम ऐसा नहीं कि केवल स्लोप से हम boiler लाइट अप कर लेंगे और फुल एमसीआर तक आप boiler को ले जाएंगे बिल्कुल स्लोप पे, ऐसा पॉसिबल कभी भी नहीं है, ठीक ना। तो जब हम स्लोप यूज़ करते हैं तो उसके लिए हमें कुछ सपोर्टिंग फ्यूल चाहिए, ओके। तो <clears throat> boiler जो हम डिज़ाइन करेंगे उसके लिए हमें ये ध्यान रखना है कि मिनिमम मतलब कम से कम हमें सपोर्टिंग फ्यूल देना पड़े, okay. Option for firing variety of fuel such as bagasse, rice husk, coal, wood chips and other biomass as supporting fuel. जो हमें जो हमारा boiler में सपोर्टिंग फ्यूल हो वो मतलब बहुत सारे ऑप्शन हो, लाइक बगास हो, बायोमास हो, ओके, राइस हस्क हो, कोल हो, वुड हो, ठीक ना। ऐसा नहीं कि मतलब हम केवल राइस हस्क की सपोर्टिंग फ्यूल में यूज़ कर सकते हैं या फिर केवल बगास ही सपोर्टिंग फ्यूल में यूज कर सकते हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए, ओके। अगला पॉइंट क्या है, ability to generate steam without supporting fuel in absence of slop to keep distillery running. हाँ, ये भी एक पॉइंट है कि जैसे कि मान लीजिए हमारे पास स्लोप नहीं है तो हम हमारा boiler ऐसा होना चाहिए कि विदाउट स्लोप भी वो चले, मतलब कि केवल सपोर्टिंग फ्यूल पे ही वो हमें हमारा स्टीम जनरेट करे ताकि हमारी distillery बंद ना हो जाए, ओके। अदरवाइज़ क्या होगा, अगर मान लीजिए वो केवल सपोर्टिंग फ्यूल पे नहीं चलेगा तो उस अगर हमारे पास स्लोप ख़त्म हो गया तो उस सिचुएशन में क्या होगा, हमें boiler बंद करना पड़ेगा, जो कि सही नहीं है, ओके।
जो ऑपरेटिंग ऑपरेटिंग कॉस्ट है वो भी कम से कम होना चाहिए, ईजी टू ऑपरेट होना चाहिए, यूज़र फ्रेंडली टेक्नोलॉजी होना चाहिए boiler का। Okay, tall furnace to achieve high residence time of seven to eight second to ensure efficient combustion of the slop supporting fuel. जो फर्नेस की हाइट होनी चाहिए, boiler की हाइट वो ज़्यादा से ज़्यादा रखनी चाहिए, ठीक ना। क्यों? क्योंकि जो अगर मान लीजिए कम रखेंगे हम तो क्या होगा, प्रॉपर कंबस्चन नहीं होगा और आपका मतलब कि कैरी फॉरवर्ड होगा फ्यूल आगे की ओर। ओके, तो इसीलिए हमें क्या करना रहता है कि जो अगर आप slop fired boiler देखोगे तो उसकी जो हाइट रहती है वो बहुत ज़्यादा से ज़्यादा रखी जाती है, ठीक है ना। मतलब मैक्सिमम जितना रख सकते हैं उतना हम रखते हैं। क्यों? क्योंकि जो रेसिडेंस टाइम है आपके फ्यूल का और स्लोप का वो मैक्सिमम टाइम तक फर्नेस में रहे ताकि अच्छे से कंबस्चन हो जाए। ओके, अगर हम फर्नेस छोटा बना देंगे तो क्या होगा, कंबस्चन होगा नहीं और जो जो अनबर्न होगा वो कैरी फॉरवर्ड होगा आगे की ओर। ओके, तो भी आगे आपका कंबस्चन होगा, तो ये सही नहीं है boiler के लिए। ओके, तो हमें मैक्सिमम हाइट लेके बनाना चाहिए, डिज़ाइन अगर कर रहे हैं हम तो हमें मैक्सिमम हाइट लेके डिज़ाइन करना चाहिए, ठीक ना, slop fired boiler का। Wide transverse pitching of super heater, economizer and air heater to avoid fouling due to high alkaline in ash. जो हमारा पिच होता है, मतलब ट्यूब्स के बीच का जो गैप होता है, लाइक सुपर हीटर हो गया, इकोनोमाइज़र हो गया या फिर एपीएच हो गया, तो इनका जो पिच होता है मतलब दो ट्यूबों के बीच सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस होता है वो ज़्यादा से ज़्यादा रखना चाहिए। ओके, क्यों? क्योंकि <clears throat> जो इसका एस होता है वो हाई अल्कलाइन होता है। ओके, तो डिपोजिशन ज़्यादा ना हो इसके लिए हम हमें जो पिच है पिच का गैप ज़्यादा रखना चाहिए। Okay, efficient and reliable onload cleaning system होना चाहिए, ठीक है ना, जैसे सूट ब्लोअर हो गया, फिर वॉल ब्लोअर हो गया। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है हमारा जो slop fired boiler है उसके लिए, क्योंकि विदाउट आप स्लो फायरिंग और या फिर वॉल ब्लोअर जो भी है उसके बिना आप boiler को ज़्यादा दिन चला नहीं पाओगे, ठीक है ना, क्योंकि डिपोजिशन बहुत ज़्यादा होता है। और नेक्स्ट पॉइंट क्या बोल रहा है, air heater design for air flow through tubes and flue gas from outside to eliminate choking of tube. Okay, तो जो एयर हीटर हमारा डिज़ाइन करना है वो उस हिसाब से करना है कि जो हमारा एयर है वो इनसाइड द ट्यूब्स आए और जो फ्लू गैस है वो आउटसाइड द ट्यूब्स जाए। ऐसा नहीं कि जो फ्लू गैस है वो इनसाइड द ट्यूब्स जाए और एयर जो है आउटसाइड द ट्यूब्स आए। इससे क्या होगा, अगर हम ऐसा कर देंगे कि मतलब flue gas inside the tube जाए और एयर जो है आउटसाइड आए तो क्या होगा, चोकिंग बहुत ज़्यादा होगा। ओके, इसीलिए हमें जो एयर हीटर लगाना है मतलब स्लो फायर्ड या फिर spent wash boiler में, उसमें ये इस टाइप से लगाना है कि जो हमारा एयर हो ना वो ट्यूब्स के इनसाइड से आए और जो फ्लू गैस है वो ट्यूब के आउटसाइड से आए। ओके, तो ये कुछ क्वालिटीज़ हैं गुड slop fired boiler के। ओके, तो देखिए, travelling grate and reciprocating grate furnace for wide flexibility of secondary fuels like bagasse, rice husk, wood chips, coal etc. Okay, जो travelling grate boiler है या फिर reciprocating grate boiler है, उनमें जो <clears throat> अगर उनमें हम सपोर्टिंग फ्यूल यूज़ करते हैं, जैसे कि बगास हो गया, राइस हस्क हो गया, वुड चिप्स हो गया, तो ये <clears throat> स्लोप के <clears throat> स्लोप के हिसाब से सही है, ठीक है ना। इसमें हम variety of supporting fuel use कर सकते हैं, मतलब कि आपका रेसिप्रोकेटिंग ग्रेट हो गया फिर travelling grate हो गया, ओके। इनका जो लो मेंटेनेंस कॉस्ट है वो भी लो होता है, minimum auxiliary steam and power consumption होता है, और जो fully automated eco friendly user होता है, ओके, और एनर्जी इफिशिएंट टेक्नोलॉजी होती है, ओके। तो जो अगर हमें slop fired boiler है तो अगर वो, अगर आप उसमें देखेंगे तो अगर वो reciprocating grate है या फिर travelling grate है तो वो ज़्यादा इफिशिएंट रहेगा, okay, as compare to other. तो आप ये देख सकते हैं एक टिपिकल अरेंजमेंट है slop fired boiler का, ओके। अब आगे बढ़ते हैं, इसमें हम बात करेंगे कि जो <clears throat> स्लो फायरिंग का प्रोसीजर है boiler में वो कैसे करना है, ठीक है ना, क्या क्या ध्यान रखना है, ओके। तो सबसे पहले क्या बोल रहा है कि before introducing slop to boiler ensure boiler reaches fifty to sixty percent M C R loading and furnace temperature is four hundred to five hundred degree C. तो हमें जब भी स्लो फायर्ड करना है तो उससे पहले हमें ये इंश्योर कर लेना है कि जो boiler का <clears throat> boiler का जो लोड है वो fifty to sixty percent of M C R loading पे आ गया होना चाहिए, ठीक ना। और जो फर्नेस का टेम्परेचर है वो four hundred to five hundred degree C के बीच में होना चाहिए, ओके, तभी हमें स्लो फायरिंग करना है, ओके। और ये हमें इंश्योर कर लेना है कि sufficient quantity of slop with required bricks is available in slop storage tank. जो हमारा स्लोप स्टोरेज टैंक है उसमें रिक्वायर्ड ब्रिक्स के साथ sufficient quantity of slop available है या नहीं है। Tank coil heater and steam tracing line charge and tank slop temperature is maintained seventy to eighty degree C. हमें ये भी ध्यान रखना है कि जो टैंक का कॉइल, टैंक का हीटर कॉइल है वो चलता मतलब चालू होना चाहिए और लाइन का जो स्टीम ट्रेसिंग लाइन है, ठीक ना, वो भी चार्ज होनी चाहिए, ठीक ना। और जो हमें स्लोप का टैंक है उसका जो टेम्परेचर मेंटेन करना है वो सेवेंटी से एटी डिग्री मेंटेन करना है, ओके। और जो स्लोप पंप है वो हेल्दी कंडीशन में होना चाहिए। After ensuring above condition start slop transfer pump and keep slop in recirculation mode for one और two hours before taking into boiler. ये सारे जो कंडीशन है वो हमें इंश्योर कर लेने के बाद हमें क्या करना है कि स्लोप पंप को स्टार्ट करना है और उस पंप को रिसर्कुलेशन में चलाना है वो एक से दो घंटे तक boiler में लेने से पहले, ठीक ना। उसके बाद आफ्टर the after अब जैसे कि आपने एक से दो घंटे चला लिया, उसके बाद क्या करना है कि open the steam atomizing line and open the S O V slowly, introduce the slop to boiler. जैसे कि हमने एक से दो घंटे चला लिया रिसर्कुलेशन मोड में, उसके बाद क्या करना है कि हमें ऑटोमाइजिंग लाइन ओपन करना है और एस ओ वी ओपन करके धीरे धीरे स्लोप को boiler में लेना है, ठीक ना। आ, उसके बाद ये हमें ध्यान रखना है कि ट्वेंटी से twenty five percent supporting fuel heat basis पे मेंटेन करना है, ठीक ना, <clears throat> ट्वेंटी ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव परसेंट, ओके।
और इसमें ध्यान और रखना है कि कभी भी हमें जो boiler है वो स्लोप पे स्टार्ट नहीं करना चाहिए, ठीक ना, क्योंकि उसमें हमें बहुत दिक्कत आएगी, इवन लाइटअप भी नहीं होगा आपका, ओके। कभी भी during slow fire ensure supplement fuel is supplying continuously to avoid formation of clinker. तो जब भी हम स्लो फायरिंग कर रहे हैं तो हमें ये इंश्योर रखना है कि जो सेकेंडरी फ्यूल है, ओके, वो हम कंटिन्यू सप्लाई करें, अदरवाइज क्या होगा, क्लिंकर फॉर्मेशन होगा, okay. Operate the soot blower and wall blower one और two time in a shift as per requirement. जो सूट ब्लोअर है फिर वॉल ब्लोअर जो कुछ भी है हमारे पास, वो एवापोरेटर जोन हो गया या फिर इकोनोमाइजर में या फिर सुपरहीटर जोन में, हर जगह मतलब शिफ्ट में एक से दो बार हमें ऑपरेट करना है। अदरवाइज़ क्या होगा, जो डिपोजिशन होगा आपके ट्यूब्स पे, उससे क्या होगा, हीट ट्रांसफ़र नहीं होगा, हमारे ट्यूब्स जो है ओवर हीट होगी और वो फिर हमारा मतलब कि शटडाउन में जाएगा boiler, ठीक ना, पंक्चर हुई, ओके। तो ये सारी चीज़ें ध्यान रखनी है स्लो फायरिंग के, मतलब जब भी हमें स्लो फायरिंग करना है, ओके। तो ये था दोस्तों आज का video जिसमें हमने बात की slow firing boiler, slow fired boiler के ऊपर और देखा कि slop kya hota hai और हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए slop को मतलब boiler में चलाते वक्त, ओके। तो I hope ये सब आपको समझ में आ गया होगा। तो video कैसा लगा जरूर बताएं, video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें।